Subscribe the Channel and press notification bell for new videos and updates आपने उन्हें हमेशा के लिए खो दिये बहुत सारे सवाल होते हैं और उपर से यह ब्रेकप का पैन भी होता है होना चाहते हो तो दिस्क्रिशन में उन सबके लिंक मेंने दे रखे आप वहां जाके मुझे फोलव कर सकते हो ब्रेकप हो गया और अभी आपको यह डिसाइज नहीं करना है कि आपको मूवन करना है या आपको अपने एक्स पार्टनर को वापस बाना ब्रेकप हो जाने के बा ऑने को देना नहीं चाहते हैं उसलिए उनको मनाते हैं उनके लिये रोगते जोपी चीज़े करते हैं नवा आपको नहीं करना यह वो कुछ भी कर लो उनको पता ही कि आपको तखलीप हो रहा पेन हो रहा है तो उस समय पर जा रहा है तो जाने दो कोई भी चीज आपको नहीं करना है, अगर आप ऐसे करते हो, तो मौन करने में भी आपको प्रोब्लम होगा, और अपने Egg Partner को वाफिस पाने में भी यह आपको प्रोब्लम देगा, अब यहाँ पे दूसरी जी जो आपको decide करना होगा कि आपका break-up हो गया तो आपको क्या mohan करना चाहिए या आपको अपने ex-partner को वापिस बना चाहिए सबसे पहले बात करते कि किन लोगों को mohan करना चाहिए देखो ऐसे लोगों को अपने रिलेशन में अब मोन कर लेना जाए जिनका आप ही ब्रेक अप हुआ है कि अगर उनके रिलेशन में सिफ ऐसा है यह वो ही सिफ अपने पार्टर को प्रेम करते हैं आप उनको प्रेयम करते हैं, सचा प्रेयम करते हैं, आप हमेशा उनके साथ रहना चाहते हैं, आपका पार्टनर हमेशा आपको हॉट करता है, आपको लगता है कि रिलेशन में जाने के बाद दिए उनका विभाहर नहीं बलेगा, और हमेशा वो आपको हटी करेगा वो कभी बजलने वाला नहीं है और ना ही वो आपको प्यार करता है और ना करेगा तो आपको मुहन कर लेना चाहे क्योंकि इस relation में सिप और सिप आप हट होगे और कुछ नहीं तो आपको मुहन करना चाहे अब मैं बताता हूँ उन लोग को जिनको अपने ex-partner को वापिस पाने के लिए कोसिस करने जाए अगर आप भी अपने partner को प्यार करते हो और आपका partner भी आपको प्यार करता है आपको लगता है कि ये relation में break up एक mis understanding ये आप दोनों साथ में वापिस रह सकते हो वह भी आपको प्यार करता है और वापिस आपका relation चल सकता है और कोई problem नहीं आएगी यानि कि कोई बड़ी problem नहीं होगी तो आपको move on करने के कोई ज़रूरत नहीं आपको अपने ex-partner को वापिस पाना चाहे तो उपर आई बटन पे मैंने link दे रखा है पूरे पूरे एक्स बेक की जो वीडियो सीरीज है उनका आप हो वीडियो सीरीज देखिए और उनसे भी एक्ट्रा आप एक्स बेक के बारे में जानना चाहते है समझना चाहते है पूरी चीज को एट उचेट ब्रेकप के बारे में कि अपने एक्स पार्णर को कैसे पाए तो उनके लिए मैंने ebook लिखी है उसकी description में link है और i button पे भी link दी रखी है वो आप ebook भी चलू डाउनलोड करिए जो लोग अपने एक्स पार्णर को वापिस बना चाहते मेरी x-back की पूरी video series उनके लिए है और उपर से extra एक ebook भी है उनका काम यहां से 100% हो जाएगा अब बात करते हैं ऐसे लोगों के बारे में जिनको मुहन करना है मुहन करने वाले लोग क्या करें सबसे पहले आपको यहां पर यह सोचना है कि आपके पार्टर ने आपको क्यों छोड़ जिया देखो इस दुनिया में बहुत सारे जैसे लोग होते जिनको पाने के लिए लोग तरबते जिनके पीछे भागते जैसे आप अपने पार्टर के लिए भाग रहे होते और बहुत सारे लोग जैसे होते जिनको बहुत सारे लोग छोड़के चले जाते हैं तो इन दोनों में फर्क क्या होता है जिनके पीछे लोग भागते हैं जिनको पाना जाते हैं उनकी लाइफ में अपने स्टेंड होती है वो अपनी लाइफ में कुछ अस्तित्व होता है करियर वाइज या कुछ भी उनकी प अपने परवलोपने के बारे में नहीं सुचा है अपने करियर को खुद और अस्तित्व बनाने के बारे में के आपकी इसकाप। लोग आपको छोड़के जाएगा क्योंकि लोगों को लगता है कि आपको कोई पसंद नहीं करता आप खुद देख लिए कि लोग ऐसे लोगों के पीछे भागता है जिनकी खुद की समाज में इस दुनिया में कोई एक आइडेंटी होता है एक अपनी पहचान होती है वो अप अपनी लाइफ में कुछ करूंगा लेकिन मुझे अपनी पार्टनर की याद आती है तो उसको कैसे बूलो हर चीज में वो मुझे परिशान करती बहुत ही अच्छी चीज होगी आपके माइंड को यहां पर डाइवर्ट करनेगी जो भी सारा चीज है ना जो भी खेले लेना आपके माइंड का है आपका माइंड यह चीज होता है कि कोई मिझे छोड़ के क्यों गया उनकी बहुत सारी यादे होती है तो हमारा माइंड जब फ्री रहेगा तो उनको ऐसा ही खयाल आएगा वो ऐसा ही परिशान होगा इसे अच्छा है कि आपके माइंड को काम दिया जा तो आपको यहां से सोच लेना है कि अभी से आपको एक meaningful life जी नहीं है, आपकी life ऐसे वेस्ट नहीं करना है, आपकी life meaningful होनी चाहिए, इसके लिए आपको अपनी life में कोई goal decide करना पड़ेगा, आपको कितने समय में क्या अपनी life में चाहिए, इसे आगे आप कैसी life जीना चाहते हो, यह आपको यहां पर decide करना पड़ेगा, तो आप जैसे decide करोगे, goal बनाओगे, तो आप planning करोगे, कि यहां से यहां में अपनी life में यह करना चाहता हो, यह पाना चाहता हो, तो आपके mind के पास अब नई memory आई, नया work आया, उसी पो सिप इन चीज़ों के बारे में सोचता रहता था, आपको दुखी करता था, क्योंकि वो free है, उनके life में relation के सिवा, प्यार के सिवा कुछ थाई है, बस आपके mind में जो memory है, उसको replace करना है, उनको नई यादे दो, उनको नई ideas दो, तो पूरानी चीज़े अपने आप बूल जाएगा, तो दोस्तों मैं उम्मीद कर आप लिए करना है